Hello guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं एक और नया makeup tutorial लेके आई हूँ आप के लिए, और जो है ग्लिटरी स्मोकी आई मेकअप। और ये लुक मैंने बहुत ही कम चीज़ों से क्रिएट किया है, जो कि नॉर्मली हम सभी के घरों में होता ही है और हम सब उसको मेकअप के लिए यूज़ करते ही हैं। इसमें आपको कंसीलर की, फाउंडेशन की कुछ ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप ये मेरा लुक देख सकते हैं। आपको ये लुक कैसा लगा गाइस? अगर आप भी इस तरीके का लुक क्रिएट करना चाहते हैं गाइस, तो आप ये मेरी वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और जो लोग नए हैं मेरे वीडियो पे, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह अच्छे अच्छे मेकअप की लुक आपको देखने को मिले। तो गाइस आप ये मेरा लुक देख सकते हैं। और चलिए आपको मैं बताती हूँ कि ये लुक मैंने कैसे किया है, और बहुत ही कम सामानों से मैंने ये सब लुक क्रिएट किया है, जो नॉर्मली सभी के घरों में होता ही है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो गाइस अपने फेस को हम क्लीन कर लेंगे, और जैसा हमेशा मैं बताती हूँ, फिर ये गुड वाइब्स का टोनर था, उसको मैंने अपने फेस पे अप्लाई कर दिया। इसको एक मिनट तक रहने देंगे, सूखने देंगे अपने आप, उसके बाद ही कोई चीज़ लगाएंगे। ये है गुड वाइब्स का ही फेस सीरम है गाइस। हमेशा आपको मैं दिखाती हूँ अपने मेकअप में। इसको लगाने से बहुत फ़ायदे होते हैं गाइस, इसको ज़रूर आप यूज़ करिए। इससे स्किन आपकी प्रोटेक्ट तो होती ही है, और जो रिंकल्स आपके फेस पे होते हैं वो भी नहीं होंगे। मेकअप प्रोडक्ट की वजह से हमारे फेस पे बहुत सारे प्रॉब्लम हो जाते हैं गाइस, तो वो सारी प्रॉब्लम नहीं होंगी अगर हम ये सब अप्लाई करेंगे तो। अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करके ही हम कोई चीज़ अब करें। इसके बाद मैंने एलोवेरा जेल लिया है पतंजलि का, आपके पास जो भी एलोवेरा उसको यूज़ करिए। प्राइमर की जगह मैं हमेशा घर में यही यूज़ करती हूँ, तो आप भी अपने फेस को एलोवेरा जेल से प्रोटेक्ट कर लें। इतनी चीज़ें तो आपको ज़रूर करनी ही चाहिए गाइस मेकअप से पहले, ताकि हमारी स्किन बिल्कुल प्रोटेक्ट हो जाए और कुछ भी हम चीज़ लगाएं तो ये सेफ रहे हमारी स्किन। इसके बाद आपको दिखाते हैं कि ये है लैक्मे का nine to five C C cream, जो हर कोई यूज़ करता है गाइस। मैंने आज सारा मेकअप इसी पे किया है, यही मेन प्रोडक्ट है और ये सबके पास अवेलेबल होता है गाइस। सीसी क्रीम तो सभी लोग यूज़ करते हैं।
तो इसको इस तरह से थोड़ा थोड़ा लगा लेंगे अपने फेस पे और उसके बाद अपना ब्यूटी ब्लेंडर लेंगे और हल्का सा उसको गीला कर लेंगे और इसके बाद हम ब्लेंड करेंगे, तभी अच्छे से हमारा पूरा क्रीम ब्लेंड हो पाएगा। इस तरीके से आपको ब्लेंड करना है ताकि कहीं भी पैचेस ना नज़र आए गाइस। आपको गले में भी लगाना है और जो फेस पे हम करेंगे वो गले में भी करेंगे। ये देखिए मेरा सेट हो गया। अब ये है बीबी स्पिन पाउडर, ये भी बहुत कम प्राइस की आती है गाइस और ये सबके घरों में अधिकतर रहती ही है। तो इस पाउडर को आज मैं यूज़ करूँगी और इससे ही सारा मेकअप सेट हो जाएगा। क्रीम लगाने के बाद हम पाउडर को मेकअप को सेट करने के लिए लगाते हैं गाइस। तो इस तरीके से हमारा सारा मेकअप सेट हो जाएगा और काफ़ी देर तक टिका भी रहेगा इससे पाउडर लगाने से। जो पसीने की प्रॉब्लम होती है वो भी नहीं होती है। वैसे तो ठंडियों का मौसम है तो पसीना वैसे भी नहीं आना है, लेकिन गर्मियों में भी आप इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए पाउडर से सेट हो गया है। अब मैं आईब्रो पेंसिल लूँगी। हमेशा मैं आईब्रो पेंसिल ब्राउन ही यूज़ करती हूँ गाइस, और आपको भी यही सलाह दूँगी कि आप भी ब्राउन ही यूज़ करें, क्योंकि ब्राउन का जो कलर आता है काफ़ी अच्छा आता है, नेचुरल लुक आता है बिल्कुल। और ब्लैक अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो ब्लैक को बिल्कुल लाइट हाथों से आप अपने आईब्रो पे लगाएं ताकि वो बहुत ज़्यादा डार्क डार्क सा ना दिखे। बिल्कुल लाइट लाइट सा आपको करना है। मेरी आईब्रो पहले से ही सेट है तो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ आईब्रो पेंसिल, और काफ़ी घनी भी है तो ज़्यादा मैं नहीं लगाती आईब्रो पेंसिल। इस तरीके से शेप हल्का सा देने के लिए बस इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि इतने सारे प्रोडक्ट लगे रहते हैं गाइस, पाउडर है, क्रीम है, तो आईब्रो बिल्कुल थोड़ी डल हो जाती है हमारी, तो इसलिए आईब्रो पेंसिल लगानी चाहिए। ये देखिए ये एडीएस की लिपस्टिक है और ये भी आपको हंड्रेड के अंदर ही मिल जाती है। और इसको फिर से हम पलकों पे लगाएंगे आई शैडो की जगह पे हल्का सा। ये बिल्कुल मैट लिपस्टिक है गाइस, ये काफ़ी अच्छी है पीच कलर में। और इसको मैं उंगलियों की सहायता से ही ब्लेंड करूँगी। उंगलियों से ये काफ़ी अच्छे से ब्लेंड होता है गाइस, आप भी ज़रूर ट्राई करिए उंगलियों से इसको ब्लेंड करके। ये देखिए कितने अच्छे से ब्लेंड हो जा रहा है उंगलियों की सहायता से।
क्योंकि बहुत सारे लोगों पर ज़्यादा ब्रश नहीं होते, एक दो ब्रश ही होते हैं, तो वही मैंने भी इसमें यूज़ किया एक दो ब्रश ही। और इसके बाद ये देखिए काजल, एन वाई बी का काजल है ये, और ये भी काफ़ी अच्छा है गाइस, बहुत ही ब्लैक है, आप देख सकते हैं इसका लुक। ये देखिए कितना ब्लैक है और ये भी बहुत देर तक स्टे रहता है गाइस। और इसको भी हम लाइनर की जगह अप्लाई करेंगे और काफ़ी मोटा मोटा सा लगाएंगे। जिस तरह मैं लगा रही हूँ उस तरह आपको लगाना है और काफ़ी मोटा मोटा सा। हम आईलाइनर नहीं लगाएंगे, ये काजल की सहायता से ही हम लाइनर का मोटा मोटा सा लुक क्रिएट करेंगे। और उसके बाद थोड़ा पतला सा ब्रश लेके उसको ब्लेंड करेंगे ऊपर तक, थोड़ा कट क्रीज तक। जिस तरह से मैं ब्लेंड कर रही हूँ गाइस उस तरह आपको ब्लेंड करना है। अगर आपके पास ये ब्रश भी नहीं हो तो ईयरबड होता है उससे कर लें। ये देखिए मेरे दोनों आँखों में ब्लेंड हो गई। अब उसी काजल को मैं आँख में लगाऊंगी काजल की जगह। ये एन वाई का काजल काफ़ी अच्छा है गाइस, इसको मैंने पर्पल से ही मंगाया था, आपको मैंने दिखाया था। ये वही काजल है और ये देख सकते हैं कितना ब्लैक है। और इसको अच्छे से हम लगा लेंगे काजल और इसको भी हम ब्लेंड करेंगे फिर गाइस। देखिए ईयरबड की सहायता से हम ब्लेंड करेंगे। अगर आपके पास ब्रश ना हो तो ईयरबड से आप कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से आपको दोनों आँखों में कर लेना है ताकि काजल आपका बहुत देर तक और ज़्यादा टिके और बहुत ही अच्छा सा स्मोकी लुक दे। देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है स्मोकी लुक। और उसके बाद फिर गाइज हम ये glitter अप्लाई करेंगे। आप चाहें तो इतना पे ही छोड़ सकते हैं स्मोकी आइज़, और नहीं तो हल्का हल्का सा glitter अप्लाई कर सकते हैं, आपके मन के ऊपर है गाइस। अगर आपको glitter अच्छा लगता है तो आप इस तरीके से glitter अप्लाई करें। ये लिक्विड glitter है अचार की, तो मैंने इसको ब्लू कलर का ही, जो अपने सूट के कलर का है उसी कलर का ब्लू कलर लिया है। आप जिस कलर का अप्लाई करना चाहें उस कलर का कर सकते हैं, क्योंकि ये हर कलर में आता है गाइस। तो मैंने ब्लू लिया है और अपने दोनों आँखों में लगा लिया। इसके बाद मैं आई लैशेस यूज़ करूँगी गाइस। आप देख सकते हैं आई लैशेस भी मेरी लग गई है। और फिर जो लिपस्टिक है उसी को मैं ब्लश के जगह यूज़ करूँगी। और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा ब्लश में आया है और बहुत ही लाइट सा पिंक आया है। बहुत ज़्यादा नहीं मुझे चाहिए था ब्लश, तो बहुत हल्का हल्का सा यूज किया है। आप भी इस तरीके से लगाएं, आपकी भी कोई लिपस्टिक हो तो इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। और फिर वही लिपस्टिक मैं लिपस्टिक की तरह होठों पे लगाऊंगी गाइस। और बिल्कुल मैट है ये, तो बहुत अच्छे से लग जाती है और काफ़ी अच्छी भी है। ए डी एस की है, ज़्यादा महंगी भी नहीं आती ये लिपस्टिक गाइस, हंड्रेड, हंड्रेड के अंडर आ जाती है ये।
और आप ये लुक देख सकते हैं गाइस, कितना अच्छा सा आया है। आप चाहे तो इतना भी कर सकते हैं। और इसके बाद मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है गाइस। आपको अगर हाइलाइटर नहीं पसंद है तो आप नहीं भी लगा सकते हैं, पर मैंने पूरा करके दिखाया है कि आप हाइलाइटर भी अप्लाई इस तरीके से कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको पसंद है हाइलाइटर तो एक आइडिया मैं बस देती हूँ गाइस कि आप इस तरीके से मेकअप कर सकते हैं, और बाकी तो आपकी इच्छा पे हो रहती है कि आप किस तरीके का मेकअप पसंद करते हैं। ये देखिए जहाँ जहाँ उभरे हुई होती है वहाँ पे हमें हाइलाइटर हाईलाइट करना पड़ता है। और इसके बाद मैंने glitter की सहायता से ही आँख के इनर कॉर्नर पे ही थोड़े सा मैं लाइनर लगाऊंगी, ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा थोड़ी दूर पे, बहुत ज़्यादा नहीं। दोनों आँखों में थोड़ा थोड़ा सा इनर कॉर्नर पे बस यूज़ किया है मैंने इसको, पूरी आंखों में नहीं यूज़ किया है, बस इनर कॉर्नर पे थोड़ा थोड़ा सा लगाया है। इस तरीके से करने से गाइस थोड़ा सा अलग लुक आ जाता है। इसके बाद ये मेबलिन का मस्करा है गाइस, अगर आपके पास दूसरा मस्करा है तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं। मस्करा से लगाने से क्या होता है कि हमारी पलकें और अच्छी दिखने लगती हैं गाइस। तो इस तरीके से आप अपना लुक क्रिएट कर सकते हैं। और कभी पार्टी में जाना हो या कहीं और कोई फंक्शन है तो आप इस तरीके का मेकअप करके काफ़ी अट्रैक्टिव लुक अपने आप को दे सकते हैं। तो गाइस ये लुक मेरा बिल्कुल कंप्लीट हो गया है और फिर मैंने ये रिंग भी पहन ली है। आप चाहें तो अपने हेयर स्टाइल किसी तरीके से भी कर सकते हैं, खुला कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं या फ्रंट से पफ बना सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। बस एक आइडिया मैं दे रही हूँ और कुछ नहीं, आप बाकी तो आपकी मर्ज़ी होती है कि आपको क्या करना है। और मैंने कोई हेयर स्टाइल नहीं किया, सिंपल सा बस अपने बालों को खुला रखा है, क्योंकि खुला अधिकतर लोगों को पसंद होता है बाल, और छोटे भी हैं, तो इस तरीके से आप सिंपल लुक कर सकते हैं। आपको जो पसंद हो आप वो दे दें गाइस। और आप देख सकती हैं कुछ पिक कि किस तरीके से ये लुक आया है गाइस। आपको ये लुक कैसा लगा गाइस आप ज़रूर बताइएगा, और आप ज़रूर इस लुक को ट्राई करिएगा गाइस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो गाइस तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप लोग का प्यार ही है जो आगे बढ़ने में मदद करता है हमें। Thank you.